गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी के सभी? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। तो यार आप सभी से एक उम्मीद मैंने रख रखी है कि अब कुछ समय तक क्योंकि एग्ज़ाम नहीं है तो मेंस की आप अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं। अब देखो ESIC का रिजल्ट काफ़ी टाइम से हुआ आया नहीं है, तो बच्चे परेशान हो रहे हैं, बार बार यही पूछ रहे हैं कि सर ESIC का रिजल्ट बताओ आप। तो यार जब आना होगा आ जाएगा, इस हफ्ते आ जाएगा, नहीं तो अगले हफ्ते आ जाएगा। इसके बजाय आगे जो मेजर एग्ज़ाम्स हैं, जिनमें आप लोगों के SBI clerk हैं, जिनमें आपके IBPS के सभी रिक्रूटमेंट्स हैं, जिनमें SBI PO भी है, छोटे मोटे और भी रिक्रूटमेंट्स रहेंगे, सभी एग्ज़ाम्स आने वाले हैं। तो अच्छे से प्रिपेयर करो ना, पूरी तरीके से फोकस करो। मेंस के लिए प्रिपरेशन का एक बहुत ही अच्छा मौका है यार। अपना जो रूटीन है ना, ऐसे स्ट्रक्चर करो कि जिसमें ऑलरेडी अगर जिन बच्चों ने प्री में सर्टेन लेवल अचीव कर लिया, बढ़िया लेवल अचीव कर लिया, मॉक्स में भी ठीक नंबर आने लग गया, अब मेंस का अच्छे से प्रैक्टिस करो कि भाई क्लासेस के लिए लाइव नहीं ले पाते तो रिकॉर्डेड का टाइम निकालो, साथ ही साथ आप लोगों के सेल्फ प्रैक्टिस के लिए, साथ ही साथ सेक्शन बॉक्स के लिए। अब वीडियो पे आपने क्लिक किया किस लिए? इसलिए कि सर बताएंगे कि SBI PO और क्लर्क का क्या है। वो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता रखा है कि यार आगे आपका SBI clerk जुलाई के अराउंड आपका एग्ज़ाम है, तो मई में नोटिफिकेशन है। SBI PO का आपका नवंबर में मान रहे हैं तो अक्टूबर में, सितंबर अक्टूबर में नोटिफिकेशन आ जाएगा। IBPS का कैलेंडर ऑलरेडी आप लोगों के पास है कि कैसे कैसे कब कब एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो वो आपके अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे। अब देखो, अभी पढ़ना इसलिए इतना ज़रूरी है क्योंकि अभी कुछ महीनों तक आप लोगों के कोई मेजर एग्जाम नहीं है, और एक बार वो SBI clerk के एग्जाम से स्टार्ट हुई ना वो साइकिल, वो नेवर एंडिंग है, वो अब साल के अंत तक चलती रहेगी, क्योंकि उसके बाद फिर RRBs के, IBPS PO, IBPS clerk, SBI PO, एक के बाद एक एग्जाम्स आते रहेंगे। तो पूरी तरीके से बिना टेंशन के फ्री माइंड के मेंस की प्रिपरेशन करना डिफिकल्ट हो जाएगा। अभी ऐसा है कि यार जहाँ जहाँ पर कमी है उनको भी आप कंप्लीट कर सकते हो और बाकी चीज़ें भी आप अच्छे से फॉलो अप कर सकते हो। ठीक है जी, क्लियर है ये बात? तो इन बातों पे थोड़ा ध्यान रहो। और अपकमिंग नोटिफिकेशंस में आपका SBI clerk का है ही, then आपके IBPS के recruitments, RRB PO, RRB clerk, IBPS PO, IBPS clerk and SBI PO। SBI PO आपका रफली नवंबर में एक्सपेक्टेड मान रहे हैं अभी के लिए, तो बाकी कोई अपडेट रहती है तो आपके साथ शेयर करूंगा, नहीं तो अभी के लिए तो क्लासेस अच्छे से लगाओ, मॉक्स अच्छे से लगाओ, उनका बढ़िया एनालिसिस करो, क्योंकि ये जो कुछ महीने हैं ना, ये फिर आगे इस पूरे साल में नहीं मिलने वाले आपको, आगे ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं रहेगी। ठीक है, तो फोकस तरीके से पढ़ाई करो। साथ ही साथ नीचे डिस्क्रिप्शन में एक फ्री MOCK का मैंने आपको लिंक दिया है ESIC UDC mains का, वो ज़रूर अटेम्प्ट कर लेना जितने बच्चे भी आगे ESIC के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जिन्होंने अच्छा अटेम्प्ट किया है प्री में। ठीक है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में फ्री MOCK है, दीजिएगा और अपना स्कोर चेक कीजिएगा और अच्छे से एनालाइज कीजिएगा। Now that's all for today session, take care.